अपना शुभ नाम बोलें बेटे।
मेरे राजू शर्मा मा, माता जी।
राजू शर्मा।
जी।
अभी वर्तमान कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं बेंगलोर में हूँ माता जी।
और घर आपका गांव?
मेरा आसाम है।
आसाम।
आसाम आसाम धेमाजी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है।
अच्छा अच्छा, प्रश्न करें, क्या पूछना चाहते
माता जी मेरा दस साल से कुछ समस्या है। मेरा खुद का शरीर में भी शांति नहीं है और घर में भी कुछ ऐसे अशांति है और जितना पैसा मैं कमाता हूँ वो पैसा किधर जाता है मालूम नहीं होता है। और मैं बहुत Bageshwar dham भी गया माता जी, उनसे तो बात हो नहीं पाया, मैं इधर उधर भटका। बाद में आपका कल रात को यूट्यूब में देखा तो ये आपका फोटो में सब कुछ दिया हुआ था। बाद में रघुविंद्र वो नंबर पे फोन किया तो रघुविंद्र बोल के उठाए उनने, तो बाद में आपका नंबर दिया माता जी।
हम्म। हम्म हम्म। मनोस्थिति भी डिस्टर्ब है, अर्थ की समस्या भी आपको बहुत है बेटे।
जी।
और इसका जो कारण है शरीर की गति डिस्टर्ब होना, यानी ब्लड में आपके गड़बड़ी आ रही है।
जी।
और ब्लड में गड़बड़ी आने का जो कारण है,
जी।
उस कारण के निवारण के लिए बाबा भोलेनाथ को अंगारेश्वर महादेव के स्वरूप में पूजना है। अंगारेश्वर महादेव के दिव्य अनुष्ठान आपको स्वयं करना है या फिर स्वयं नहीं कर सकते हैं तो फिर आपको साधक सिद्ध महापुरुषों के द्वारा करवाना होगा।
जी।
घर में नकारात्मक ऊर्जाओं का वास भी है, जिस कारण से आप अकेले नहीं, आपका पूरा घर परेशान है।
जी। जी माता जी।
और देवी देवताओं की भी पूर्ण कृपा नहीं हो पा रही है आपके जीवन में और आपके परिवार के भी जीवन में। और इसका जो मूल कारण है कि देवी देवताओं की पूर्ण कृपा क्यों नहीं हो पा रही है, जब घर में पूर्वजों का शुभ आशीर्वाद नहीं मिल पाता है, पूर्वजन प्रताड़ित होते हैं, यानी पितृगण प्रताड़ित रहते हैं, तो पूरे घर को अस्त व्यस्त कर देते हैं और घर में रहने वाले संपूर्ण परिवारजन के मन और तन और अर्थ, ये तीनों में भयानक गड़बड़ी के योग बना देते हैं, जिस कारण से मनुष्य बहुत परेशान हो जाता है।
जी। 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 जी।
जीवन में तन सुखी, धन सुखी, जन सुखी हो तो यही स्वर्ग है।
जी। जी जी माता जी।
तो जब नकारात्मक ऊर्जाओं का वास होता है, यानी कि अंगारक योग बन रहा है, तो शरीर के
जी। जी।
अंदर जो ब्लड चल रहा होता है, ब्लड संबंधी विकार होता है, ब्लड में विकार होने के कारण शरीर के किसी भी पार्ट्स में गड़बड़ी हो सकती है, ब्लड संबंधी रोग उत्पन्न हो जाता है और छोटी छोटी बातों में आपको घबराहट भी होने लगती है, क्रोध भी बहुत आ रहा है और घबराहट भी बहुत हो रही है। कभी कभी आप अपने आपा खो बैठते हैं। तो ऐसी विषम परिस्थिति से मुक्ति पाने के लिए जीवन में सुख शांति, यश कीर्ति, वैभव प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो, धन आर्जन के योग बने, इसके लिए आपको माँ भगवती बगलामुखी देवी का पूजन करना चाहिए, दीक्षा लेकर के उनकी आराधना करना चाहिए और माँ बगलामुखी देवी की कृपा से ही आपके घर परिवार में नकारात्मक ऊर्जाओं का जो है वास है वो दूर होगा।
जी माता जी। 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 जी।
तो मैया की आराधना करें और आपके जीवन में ऐसा लगता है कि काल मंडरा रहा है, तो ये काल से मुक्ति पाने के लिए बाबा महाकाल की शरण लेनी पड़ेगी। भगवान शिव की आराधना महाकाल के रूप में ही आपको करना है। अभी तक आप शंकर जी के रूप में भज रहे हैं।
मा माता जी मैं घर में हमारा चंडी पूजा और चंडी पूजा हर साल कर रहा हूँ घर में भी।
हाँ।
और नवकन्या का जो भोजन वो भी हम लोग करते हैं साल साल में।
हाँ हाँ।
पर उससे भी
बेटे सुनो, फिर से फिर से सुनना ध्यान से, दूसरी बार।
जी। जी माता जी।
आपके घर में पितृगण परेशान हैं।
जी।
पितृगण जब परेशान होते हैं, गण मतलब प्रेत,
जी।
उस समय आप नौ देवी शक्ति की भक्ति करते हैं। माँ भगवती पार्वती जी का ही स्वरूप है चंडी।
जी माते।
जिन चंडी माता ने, चंडी मानते हैं ना आप, तो वो चंडी माता पार्वती जी ने जब चंडी रूप धारण की थी, उसके बाद उन्होंने चंड दैत्य का विनाश करी थी।
जी जी माते। जी माता जी।
चंड चंड नामक दैत्य का संहार की थी, तब माँ भगवती का चंडी नाम पड़ा है।
जी माता जी।
उसके बाद वही रूप में, चंडी के रूप में माता रानी ने मुंड नाम के दैत्य का संहार की थी, उसका उद्धार की थी। इसीलिए माँ भगवती का मुंड रूप बना। इसीलिए दोनों नाम को मिला करके चंड और मुंड का वध करने के बाद माँ भगवती को चामुंडा भी कहा जाता है। ये माँ भगवती का जो मंत्र है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ये मंत्र करते हैं या नहीं आप?
जी। मैं पाठ चालीसा रोज करता हूँ और वो नहीं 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 माता जी।
ये करते हो कि नहीं, इतना पूछ रहे। तो ये करना चाहिए ना, आपकी चंडी जो देवी है उसका मूल मंत्र है, बीज मंत्र है, तो आपको करना चाहिए। तो ये सब अभी आप नहीं कर पा रहे हैं और कष्टमय जीवन आपका डूबा चला जा रहा है। तो इस कष्टमय जीवन से मुक्ति पाने के लिए आप और आपके परिवार सहित कष्ट से मुक्ति पाने के लिए माँ भगवती उन्हीं चंडी के दिव्य स्वरूप माँ भगवती बगलामुखी स्वरूप को आप दीक्षा के रूप में, मंत्र के रूप में मैया को प्राप्त करें।
जी।
और माँ बगलामुखी देवी के साथ में शिव जी को महाकाल के रूप में माना जाता है।
जी।
जी।
पूजा जाता है, उनकी साधना आराधना की जाती है। तो बाबा महाकाल और माँ बगलामुखी देवी की आराधना आप प्रारंभ करें, सब ठीक हो जाएगा।
जी। जी।
और यह सब आ, साधना पूजन आराधना के लिए आ, सटीक मार्गदर्शन प्राप्त करने के लिए आपको माँ बगलामुखी दरबार सिवनी आना होगा।
जी।